Hello friends, welcome to my Study Fit Of Physical Education channel. दोस्तों, आज मैं Uttarakhand LT ग्रेड 2021 का जो क्वेश्चन आया था 100 क्वेश्चंस लेके आई हूँ और वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। सभी क्वेश्चंस जो है एक एक करके देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों, धैर्य बनाना बहुत ज़रूरी होता है किसी भी चीज़ में सफलता प्राप्त करने के लिए। उतावलापन अच्छा नहीं होता है, तो जो भी करिए पूरे मन से करिए तो अवश्य सफल होंगे। दोस्तों, आज ये 2021 का मैं आपका जो क्वेश्चन पेपर आया था उसको हल करा रही हूँ, उत्तराखंड 2021 का एलटी ग्रेड। एंड इससे पहले मैं 2018 का जो हुआ था उसको मैं हल कराई हूँ। और इसके बाद दोस्तों मैं यूथ कंपटीशन जो आपका 10,000 क्वेश्चंस उसमें होते हैं और जितने भी चैप्टर हैं जो आपके सिलेबस में है, एक एक चैप्टर करके मैं वहाँ से सभी क्वेश्चंस को इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को मैं हल कराऊंगी चैप्टर वाइज। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। जैसा कि आज से मैं डेली बेसिस पे शाम को जो है वीडियो जो है 5 से 6 बजे के बीच में अपलोड होगा, तो आप ये टाइम जानते रहिए। तो चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, कंडरा जोड़ती है टेंडन ज्वाइंट्स। तो मैं आपको हज-, आ, कई वीडियो में बता चुकी हूँ, जो कंडरा यानी टेंडन होता है वह स्केलेटल मसल्स को हड्डियों से जोड़ती है, और जो लिगामेंट होता है वह एक हड्डी को दूसरे हड्डी को से ज्वाइंट पर जोड़ती है। तो कंडरा किससे जोड़ती है? कंकाल पेशी को अस्थि से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, मसल्स टू बोन, ठीक है, यानी कि एक मांसपेशी को अस्थि से। एंड क्वेश्चन नंबर 2 है, रानी झांसी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों रानी झांसी ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 है, वह परीक्षण जो प्रतिक्रिया समय को मापता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टैंडिंग ब्रॉड जंप जो है एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग को मापता है। बास स्टिक टेस्ट जो है यह संतुलन यानी कि बैलेंस को मापता है। शटल रन जो है एजिलिटी को मापता है। तो कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा दोस्तों? जब न आए तो सभी ऑप्शंस को देखिए कौन क्या मापता है, तो एक आपका निकल के आ ही जाएगा। तो जो प्रतिक्रिया समय यानी रिएक्शन टाइम को मापता है वो हो जाएगा स्टिक ड्रॉप टेस्ट, ठीक है। कभी भी एग्जाम में हड़बड़ा के क्वेश्चन न पढ़िए, आराम से पढ़िए, क्वेश्चन का हल निकल के आ जाएगा। आपको आते हुए भी क्वेश्चन गलत करते हैं वही आपके लिए मिस्टेक पॉइंट होता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर है, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण का निर्माण किया। तो दोस्तों आप जानते हैं कि उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसिन ब्रोहा और उसके सहयोगी के द्वारा हार्वर्ड स्टेप परीक्षण तैयार किया गया कार्डियो रिस्पिरेटरी एंडोरेंस को मेजर करने के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, महिलाओं के लिए जेवलिन का भार कितना होता है? तो इजी इजी क्वेश्चन पूछा है, अब बहुत सारे कठिन भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं। तो दोस्तों आप जानते हैं कि महिलाओं के लिए जेवलिन का भार 600 ग्राम होता है एंड पुरुषों के लिए 800 ग्राम होता है। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, सौ क्वेश्चन है, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा ध्यान से। नेक्स्ट है, अधिगम वक्र के प्रथम सोपान में स्थिति कैसी होती है? तो दोस्तों जो अधिगम वक्र होता है उस कंडीशन में प्रथम सोपान में जो हमारी स्थिति होती है सीखने की वो तेज होती है। प्रारंभिक तेजी यानी कि वो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रारंभिक तेजी, option number C initial spurt. जैसे कि जो होता है प्रारंभ में सीखने की संबंधी गति तीव्र होता है और बाद में मंद हो जाती है, तो इस प्रकार का आपका कर्व बनता है, ठीक है। तो ऐसे देख सकते हैं, आरंभ में तेज हो रही है, बाद में कम हो रही है। जबकि जो आपका सीखने का वक्र होता है दोस्तों वो तीन प्रकार का होता है, ऋणात्मक प्रगति सूचक एंड धनात्मक प्रगति सूचक एंड मिश्रित वक्र। जो ऋणात्मक यानी कॉम्बिनेशन कर्व होता है वह आरंभ में सीखने की संबंधी जो गति होती है तीव्र होती है और बाद में मंद हो जाती है, जो चित्र में दिख रहा है। यहाँ पे जो है जब कार्य आसान होता है, पहले से उसके बारे में कुछ जाने रहते हैं, उसमें ऐसा वक्र बनता है। और धनात्मक में क्या होता है कि आप पहले से नहीं जानते रहते हैं, आरंभ में मंद होता है, धनात्मक में आपका वक्र ऐसे बनता है, ठीक है, आरंभ में मंद होता है और बाद में तीव्र होता है। यहाँ धीरे धीरे सीखने वाले व्यक्ति की जो सीखने की प्रगति होती है बढ़ती जाती है, इसमें अभ्यास और प्रशिक्षण द्वारा वृद्धि होती है। और तीसरा कर्व क्या होता है, वो यस आकार का मिश्रित वक्र होता है जो सी टाइप या यस टाइप का होता है। इसमें प्रारंभ में सीखने वाले जो वक्र होता है घटता बढ़ता रहता है, एक प्रकार का नहीं होता है। और एक समय ऐसा आता है कि न सीखने में प्रगति होती है और न रुकावट होता है, क्योंकि मतलब सीखने के वक्र के पठार आ जाता है। पठार उस अवधि को दर्शाता है जिस अवधि में सीखने में कोई प्रगति नहीं होती है, दिखाई देती, कुछ समय के लिए जो रुकी हुई दिखाई देती है, यानी वक्र की रेखा न ऊपर जाती है न नीचे जाती है, बल्कि एक सपाट जाती है, ठीक है, सपाट रूप से जाती है ऐसे करके। तो दोस्तों आई होप कि आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मनो मनोशारीरिक सीमाओं के कारण बनने वाले अधिगम पठारों को कहते हैं। तो दोस्तों जो मनोशारीरिक सीमाओं के कारण बनने वाले अधिगम के पठार होते हैं वो ऐसे होते हैं जिसको समाप्त करना कठिन होता है, ठीक है, इसको समाप्त करना डिफिकल्ट टू डिस्ट्रॉय, समाप्त करना कठिन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि तीन से छः सप्ताह का प्रशिक्षण चक्र क्या कहलाता है? तो आप जानते हैं कि जो तीन से बारह माह का होता है माइक्रो चक्र, तीन से छः सप्ताह का होता है मीजो चक्र, और जो तीन से दस दिन का होता है साप्ताहिक चक्र या माइक्रो चक्र कहलाता है। यहाँ पे तीन से छः सप्ताह का प्रशिक्षण चक्र जो होता है वो मीजो चक्र आपका कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर एट का बी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई? वेरी इजी क्वेश्चन, आप सबको पता है, वर्ष 1927 में सर दोराबजी टाटा के द्वारा किया गया और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं पीटी उषा। ये क्वेश्चन बीपीएससी टीआरई थ्री में पूछा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? दोस्तों आप सबको पता है चवालीस गुणे सत्रह सिंगल के लिए और डबल के लिए चवालीस गुणे बीस फीट होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि अलग अलग अवसरों पर या समतुल्य प्रश्नांशों के विभिन्न प्रश्नांश सेट पर एक ही व्यक्ति के प्राप्तांकों में स्थिरता या संगतता कहलाती है। तो दोस्तों जैसे कि एक ही परीक्षण का एक ही समूह के पर कई बार परीक्षण किया जाए और उसका जो प्राप्तांक है, परिणाम है एक जैसा हो, तो उसे हम रिलेबिलिटी यानी कि विश्वसनीयता कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, यदि किसी नॉकआउट टूर्नामेंट में उन्नीस टीमें भाग ले रही हैं तो कितनी बाई दी जाएंगी? तो दोस्तों जैसे कि आपका बाई देने का सूत्र होता है next power of two minus N, तो नेक्स्ट पावर ऑफ टू कितना हो जाएगा, टू की पावर फाइव, ठीक है, टू की पावर फाइव बराबर बत्तीस, या बत्तीस माइनस आप कर देंगे उन्नीस तो कितना आ जाएगा तेरह, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, तेरह बाई दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई? दो बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका। भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि Indian Olympic Association was establish, तो दोस्तों यह उन्नीस सौ सत्ताईस में सर दोराबजी टाटा के द्वारा किया गया था और वर्तमान अध्यक्ष हैं पीटी उषा, जो प्रथम महिला अध्यक्ष बनी है आईओए की। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajkumari Amrit Kaur sports coaching scheme की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों आप सबको पता है उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। नेक्स्ट दोस्तों कि दो सतहों के बीच घर्षण के अधिकतम मूल्य को कहा जाता है। तो दोस्तों घर्षण क्या होता है? घर्षण के लिए दो सतह होना जरूरी होता है। अगर घर्षण जो जो सतह होती है खुरदुरी है तो घर्षण ज़्यादा होगी, अगर चिकनी है तो घर्षण कम होगी। अधिकतम मूल्य होता है घर्षण का, वहाँ पे इसका मतलब कोई बॉल आप फेंक रहे हैं वो रुक गई तो वहाँ पे अधिकतम मूल्य होगा, यानी कि सीमित घर्षण, यानी कि यहाँ पे लिमिटिंग फ्रिक्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सीमित कर रहा है, उसको रोक रहा है, यानी कि वहाँ पे अधिकतम मूल्य हो रहा है घर्षण का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सोलह है, मानसिक द्वंद्व की स्थिति में किया गया समायोजन है। तो दोस्तों जो है एडजस्टमेंट ड्यूरिंग मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, तो जब आप मानसिक द्वंद्व की स्थिति में है उस समय जो समायोजन आप कर रहे हैं तो आप अपने आप से समायोजन कर रहे हैं, यानी कि सेल्फ एडजस्टमेंट आप कर रहे हैं, यानी कि स्व समायोजन यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष मैराथन दौड़ की कुल दूरी कितनी होती है? आप जानते हैं छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज यानी बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर होता है। सत्रह का आपका राइट आंसर हो गया डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अठारह है कि सूक्ष्म शिक्षण की क्रियाओं का सही क्रम क्या है? The correct series of micro teaching activities. तो माइक्रो टीचिंग एक्टिविटीज की जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहले हम प्लानिंग करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे, उसके बाद टीचिंग फीडबैक करेंगे, यानी कि पहले पाठ्य योजना बनाएंगे, फिर शिक्षण करेंगे यानी पढ़ाएंगे, उसके बाद फीडबैक लेंगे कि क्या परिणाम आया, उसके बाद पुनः पाठ्य योजना बनाएंगे, फिर पुनः शिक्षण करेंगे, फिर पुनः फीडबैक लेंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। इंग्लिश हिंदी दोनों वर्जन है, आराम से देखते चलिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि टेबुलर पद्धति संबंधित है। दोस्तों टेबुलर पद्धति जो है, जैसे कि आप जानते हैं टूर्नामेंट चार प्रकार का होती है, knockout, league, combination and challenge tournament. तो जो टेबुलर टूर्नामेंट होती है, पद्धति होती है, वो लीग प्रतियोगिता के अंतर्गत आएगी। लीग प्रतियोगिता जो सिंगल लीग, डबल लीग दो प्रकार की होती है। एंड लीग प्रतियोगिता में जो फिक्सर डालने की विधियाँ होती है तीन प्रकार की होती हैं, cycle, tabular, staircase method. ये तीनों विधियाँ जो है लीग प्रतियोगिता के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित महिला खिलाड़ियों में से किसने ओलंपिक स्पर्धा में भारत के लिए प्रथम पदक जीता? आप जानते हैं दोस्तों दो हज़ार सिडनी ओलंपिक में कर्णम मल्लेश्वरी ने भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीता था। ये भारत की तरफ से जीतने वाली प्रथम महिला विजेता बनी थी। तो इन्होंने ही महिला खिलाड़ियों में सब किसने ओलंपिक स्पर्धा में के लिए प्रथम पदक जीता था? तो वो है कर्णम मल्लेश्वरी। ठीक है, दो हज़ार सिडनी ओलंपिक में इन्होंने जीता था कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कब्जा संधि का उदाहरण है। Form the following an example of hinge joint. Hinge joint क्या होता है? एक ही तरफ गति होता है, यूनिएक्सियल गति है दोस्तों। जैसे कि बीपीएससी टीआरई थ्री में भी क्वेश्चन ज्वाइंट से आया था और अच्छा क्वेश्चन आया था। आई होप कि वो क्वेश्चन आपने गलती नहीं किया होगा दोस्तों। ज्वाइंट के कई सारे क्वेश्चन मैंने अच्छे से हल कराया हुआ था। तो यहाँ पे हिंज ज्वाइंट यानी यूनिएक्सियल ज्वाइंट है, जो एक तरफ जैसे दरवाज़ा एक तरफ घूमता है, यहाँ पे हमारा एल्बो ज्वाइंट, नी ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ आता है आपका हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कंधे का जोड़ है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट आ जाएगा। टखने का जोड़ हो जाएगा आप जो आपका ग्राइंडिंग ज्वाइंट के अंतर्गत आ जाएगा। यहाँ पे घुटना यानी कि नी ज्वाइंट जो है आपका कब्जा संधि यानी हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस है, भारत में बास्केटबॉल खेल में पहली महिला अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है? दोस्तों बास्केटबॉल में पहली महिला विजेता है भारत की तरफ से, वो है सुमन शर्मा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, चालक शक्ति का वह मौलिक स्रोत है। चालक जो है वो शक्ति का वह मौलिक स्रोत है जो व्यक्ति को क्रियाशील कर देता है। यह बात किसने कहा है? इस बात को कहा है डेसियल ने। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 को तैयार करने के लिए कितने फोकस ग्रुप बनाए गए? तो दोस्तों कुल 21 फोकस ग्रुप यहाँ पे बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 25 है कि बैटन का प्रयोग होता है। वेरी इजी क्वेश्चन, आप जानते हैं रिले रेस में बैटन का प्रयोग होता है जो अगला धावक पिछले पिछला धावक अगले अगले धावक को देता है। यहाँ पे रिले रेस के खेल में राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के प्रति छात्रों की अभिवृत्ति प्रभावित होती है किसके द्वारा? दोस्तों शिक्षा के प्रति छात्रों की अभिवृत्ति प्रभावित होती है, attitude of student towards education is affected by किसके द्वारा? तो यहाँ पे वंशानुगत वातावरण, ये तो वृद्धि और विकास की सबसे प्रबल और जो हम हमारी पर्सनालिटी होती है सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। लेकिन शिक्षा के प्रति बच्चों की, छात्रों की जो अभिवृत्ति प्रभावित होती है वह बुद्धि और वातावरण से होती है। अपनी बुद्धि से सोचेगा जैसा एनवायरनमेंट होगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बुद्धि और वातावरण, इंटेलिजेंस एंड एनवायरनमेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कोलसनिक ने मानव विकास की अवस्थाओं को कितने स्तरों में विभाजित किया? दोस्तों यहाँ पे जो आ, आपका physical education या खेल मनोविज्ञान के अंतर्गत जो चाइल्ड डेवलपमेंट से जो क्वेश्चन पूछा है वो थोड़ा कठिन स्तर पर पूछा है, और जो फिजिकल से पूछा है वो सभी चीज़ें आपको इजी पूछा है। तो यहाँ पे कोल्सनिक ने मानव विकास की अवस्थाओं को कितने स्तरों में विभाजित किया है? यहाँ पे आपका आठ भागों में डिवाइड किया है। तो जिसने भी पढ़ा होगा अच्छे से सीडीपी उसके लिए कठिन नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाथलॉन का आखिरी इवेंट हमेशा होता है। तो दोस्तों डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन, इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए एथलेटिक्स वाले प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे कंबाइंड इवेंट में एक चारों के बारे में ट्रिक के साथ बताया हुआ जो आप पूरे जीवन में नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों डेकाथलॉन में पुरुषों के लिए होता है, दो दिन का इवेंट्स होता है, दस इवेंट्स होते हैं इसमें और चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट होते हैं। पहले दिन पाँच इवेंट और दूसरे दिन पाँच इवेंट होते हैं। पहले दिन में आपका सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, साठ फुट ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़ होता है और दूसरे दिन में एक सौ दस मीटर बाधा दौड़, discus throw, pole vault, javelin throw और पंद्रह सौ मीटर दौड़ होता है। यानी कि डेकाथलॉन का आखिरी इवेंट हमेशा होता है पंद्रह सौ मीटर का दौड़। दोस्तों आपको याद रहेगा सीक्वेंस बाई, तभी आप उसको आंसर दे पाएंगे यहाँ पे क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि वह ड्रग जिसके सेवन से केंद्रीय स्नायु संस्थान उत्तेजित होती है, the drug that stimulate the central nervous system is. तो दोस्तों जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम को उत्तेजित कर देता है उसे हम कहते हैं एम्फेटामाइन, यानी कि जिसमें आपका ये उत्तेजक पदार्थ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोलियोसिस एक शारीरिक कुरूपता है जो संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ पे scoliosis is postural deformity related with, तो स्कोलियोसिस हमारे रीढ़ की हड्डी में होता है, जो हिप एक तरफ और गर्दन दूसरी तरफ झुक जाता है, यस या सी आकार की हमारे जो रीढ़ की हड्डी होती है वो हो जाता है। और स्कोलियोसिस के लेटरल डिविएशन आप स्पाइन भी कहते हैं, पार्श्विक कुरूपता याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार समायोजन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्राणी अपनी आवश्यकताओं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों में संतुलन बनाए रखता है? तो दोस्तों ये किसके अनुसार है? यह बोरिंग, लैंगफील्ड व विल्ड ने कहा है कि समायोजन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्राणी अपनी आवश्यकताओं और आवश्यकताओं की पूर्ति को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों में संतुलन बनाए रखता है। तो यह बोरिंग, लैंगफील्ड एवं विल्ड ने कहा है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, कौन सी हड्डी पैर का हिस्सा नहीं है? तो यहाँ पे आप देखेंगे वेरी इजी क्वेश्चन है। तो दोस्तों पैर में टिबिया, फिबुला, फीमर आदि होते हैं। तो यहाँ पे फिबुला, फीमर, टिबिया ये तीनों पैर के हिस्सा हैं, बट पैर का हिस्सा कौन नहीं है? ह्यूमरस। ये हमारे हाथ का हिस्सा है, बाह की हड्डी, बाह में जो होती है ह्यूमरस हड्डी, जिसके ऊपर बाइसेप्स मसल्स और जिसके पीछे ट्राइसेप्स मसल्स होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि एक स्वस्थ व्यक्ति में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या कितनी होती है दोस्तों? पाँच मिलियन आपका पचास लाख होते हैं रेड ब्लड सेल्स में, और यहाँ पे आपके हो जाएंगे छः हज़ार से दस हज़ार प्रति घन मिलीलीटर। आपका option number B right answer हो जाएगा। श्वेत रक्त कणिकाओं का जो आ, संख्या होती है, कहीं कहीं कंफ्यूजन रहता है, हर एक जगह अलग अलग इसका आंसर दिया रहता है, कहीं पाँच हज़ार से दस हज़ार तो कहीं छः हज़ार से दस हज़ार। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर आयोग ने दिया हुआ है छः हज़ार से दस हज़ार। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि निम्न में से किसे स्पीड प्ले भी कहा जाता है? वेरी इजी क्वेश्चन, मैंने हजारों बार इसको कराया हुआ है अच्छे से दोस्तों, तो आप सबको पता है फॉर्टलेक ट्रेनिंग मेथड को स्पीड प्ले भी कहा जाता है। और फॉर्टलेक ट्रेनिंग मेथड की खोज जो है उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने किया था और एंडोरेंस डेवलप करता है। और यह जो फार्टलेक है स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है स्पीड प्ले यानी गतिज खेल। एंड यह बिना प्रॉपर प्लानिंग के पहाड़ों पर, झाड़ियों पर और पक्की सड़कों पर ऐसे ही किया जाता है दोस्तों। भागकर किसी भी एथलीट का एंडोरेंस यहाँ पे बढ़ाया जाता है। पहाड़ों, नदियों के किनारे, रेतीले इलाकों में भागना, बालू में, कीचड़ में, जंगलों में चढ़ाई व ढलान पर क्रियान्वित किया जाता है, तो इससे हमारा एंडोरेंस जो है वो डेवलप होता है। Fartlek training method option number C यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि निम्न में से कौन सा स्विमिंग स्ट्रोक पूल के बाहर से शुरू नहीं किया जाता? तो दोस्तों वेरी अच्छा आ, मतलब बहुत अच्छा क्वेश्चन है यह। तो यहाँ पे आपका है कि जो बटरफ्लाई है, बटरफ्लाई ऑप्शन नंबर सी जो है वह पूल के स्विमिंग स्विमिंग स्ट्रोक जो है पूल के बाहर से शुरू नहीं किया जाता और सभी जो है पूल के बाहर से शुरू किया जाता है। मुख्य रूप से चार शैलियाँ होती हैं, free style, butterfly, back stroke, breast stroke, जिसमें से फ्री स्टाइल सबसे तेज तकनीक होती है और ब्रेस्ट स्ट्रोक सबसे धीमी तकनीक होती है। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुसंधा अनुवादक सॉरी सॉरी दोस्तों अनुधावक संबंधित है। अनुधावक, the chaser is related to game of, तो चेजर जो है आपका होते हैं खो खो खेल में, आप सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सीलियक रोग होता है, तो जो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है सीलियक रोग होता है, तो सीलियक रोग जो है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण होता है। ठीक है, सीलियक रोग विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि निम्नलिखित खेलों में से पेन होल्डर ग्रिप संबंधित है। तो दोस्तों पेन होल्डर ग्रिप यहाँ पे संबंधित है टेबल टेनिस से, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शब्दावलियाँ याद रखिएगा। जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा शब्दावली किस गेम से संबंधित है, तो इसका पर, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य है। दोस्तों यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि इसमें सत्तर क्वेश्चन Physical Education के हैं और तीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो चाइल्ड डेवलपमेंट से है, जो इसी में कंबाइन किया गया है। और जो Physical Education से क्वेश्चन है वेरी इजी है और बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं। एंड यहाँ पे देख सकते हैं सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य क्या है। तो जो तो दोस्तों जो सतत और व्यापक मूल्यांकन होता है, जो भी आ, सरकारी विद्यालयों में पढ़ाया जा रहे हैं बच्चों को, तो शैक्षिक और सच शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन वहाँ पे किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है दोस्तों कि किस मांसपेशी को टेलर मांसपेशी के रूप में जाना जाता है। वेरी इजी क्वेश्चन, आप सबको पता है। सोल जो सार्टोरियस मसल्स जो होता है उसे टेलर मांसपेशी के नाम से जाना जाता है। सबसे लॉन्गेस्ट यानी सबसे लंबा मसल्स होता है हमारे बॉडी का, याद रखिएगा। और सबसे छोटी मसल्स कान की स्टेपेडियस, सबसे बड़ी मसल्स होती है हमारी कुल्हे की ग्लूटियस मैक्सिमस। दोस्तों यहाँ पे बीपीएससी में दिया हुआ था कि कुल्हे की सबसे छोटी मसल्स कौन है, सबसे बड़ी मसल्स तो ग्लूटियस मैक्सिमस है, लेकिन सबसे छोटी मसल्स होती है ग्लूटियस मिनिमस। याद रखिएगा, छोटे छोटे पॉइंट के कारण अच्छा नंबर नहीं उठता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबलन सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो पुनर्बलन या प्रबलन के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं C L Hull. And next question है दोस्तों कि निम्नलिखित खेलों में से लोना संबंधित है। वेरी इजी क्वेश्चन, आप सबको पता है, कबड्डी से संबंधित है, जिसमें दूसरे टीम के सभी खिलाड़ियों को आउट कर दिया जाता है, जिसके अदर टीम को दो अंक का लोना मिला मिलता है, लोना के दो अंक मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता पहलवान कौन सा है? तो प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता पहलवान जो है वह है उदय चंद। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है कि जब किसी एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान, अनुभव अथवा प्रशिक्षण का उपयोग किसी व्यक्ति के द्वारा उसी प्रकार की लगभग समान परिस्थिति में किया जाता है, जैसे एक प्रकार के स्कूटर का दूसरे प्रकार के स्कूटर चलाने में, तो उसे हम सीखने का क्षैतिज अंतरण कहते हैं। ठीक है। और जो ऊर्ध्वाधर अंतरण होता है कि एक डिफरेंट टाइप का, जैसे साइकिल चला रहे हैं तो आप कार एकाएक चला रहे हैं तो उसमें आपका ऊर्ध्वाधर अंतरण हो जाएगा। लेकिन जब दाएं हाथ से जो काम कर रहे हैं बाएं हाथ पे करेंगे, बाएं हाथ वाला दाएं हाथ में करेंगे, तो वो आपका द्विपार्श्विक अंतरण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, किस खेल में कांट का प्रयोग होता है? जैसे कबड्डी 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 करते हैं तो कबड्डी खेल में जो है कांट का प्रयोग होता है। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस है कि नॉकनी को जाना जाता है। तो दोस्तों नॉकनी और जेनु वलगम और जेनु वरम दो होता है। तो बाउलेग और नॉकनी, बाउलेग को जेनु वरम यानी कि धनुषाकार टांग, दोनों टांगे जो है घुटने जो है वो बाहर की तरफ निकल जाती हैं तो उसको बाउलेग या जेनु वरम कहते हैं। और नॉकनी जो होता है, नॉकनी में दोनों घुटने सट जाते हैं और इसको जेनु वलगम कहते हैं। गम गम मतलब सट जाना, तो यही जेनु वलगम आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। यहाँ पे पेस कैवस जो है क्ले जो है फ्लैट फुट और क्ले फुट होता है। तो क्ले फुट जिसमें ज़्यादा तलवे में, पैर के तलवे में ज़्यादा गड्ढे हो जाती है उसको पेस कैवस या क्ले फुट कहते हैं। और पेस प्लेनस जो है फ्लैट फुट जिसमें जो है पैर के तलवे जो है वो एकदम से फ्लैट हो जाते हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि ओलंपिक छल्ले में कौन सा रंग मौजूद नहीं होता। आप सबको पता है नीला, पीला, काला, हरा, लाल, ये पांच छल्ले, पांच छल्ले पांच रंग के होते हैं, जबकि भूरा रंग इसमें ब्राउन कलर नहीं होता। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, बारह मिनट द्वारा दौड़ या चाल कूपर टेस्ट शारीरिक शिक्षा क्षमता का मूल्यांकन करता है। दोस्तों बारह मिनट रन वॉक की खोज उन्नीस सौ बहत्तर में कूपर ने किया था सहनशीलता डेवलप करने के लिए। तो यहाँ पे सहनशीलता दिया रहेगा तो भी राइट रहेगा, कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस दिया रहेगा तो भी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, N S N I S Patiala की स्थापना कब कब हुई थी? तो दोस्तों सात मई उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था N S N I S Patiala की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कैलकुलिया संबंधित है। दोस्तों डिस्कैलकुलिया में हम अंकों को गणना करने में, समझने में दिक्कत होती है, यानी कि अंडरस्टैंड द डिजिट, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अंकों को समझने में दिक्कत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुल्हे का जोड़ वर्गीकृत है। दोस्तों हमारे हिप ज्वाइंट एंड जो शोल्डर ज्वाइंट होता है दोनों दोनों के दोनों हम बाल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, जिसमें सभी दिशाओं में गति होता है। ये मल्टी एक्सियल ज्वाइंट होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑफर्ड स्टैंड्स फॉर। तो ऑफर्स का फुल फॉर्म क्या होता है आप सबको पता है। और मैंने ऑफर्स फिटनेस टेस्ट के बारे में डिटेल में आपको बताया हुआ है। आपको टेस्ट मेजरमेंट एंड इवोल्यूशन वाले वीडियो में जाइए Playlist में, वहाँ पे ऑफर टेस्ट के सभी जो इवेंट्स होते हैं वो आप अच्छे से समझिए। तो यहाँ पे American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance या पूर्ण रूप होगा।
क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि खेलकूद चोटों के उपचार का सही क्रम है। दोस्तों खेलकूद में चोटों के लिए प्राथमिक उपचार की पद्धति में आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है। आर से रेस्ट, आई से आइस मतलब बर्फ का प्रयोग, सी से कंप्रेजन यानी कि दबाव दबाना और ई से इलेवेशन यानी कि उठाना। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा rest, ice, compression, elevation, option number A right answer हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर चौवन है, क्रेस्मर के अनुसार कौन सा व्यक्तित्व प्रकार नहीं है? According to Kretschmer which not type of personality. Personality यानी व्यक्ति, जो व्यक्तित्व का प्रकार क्रेस्मर ने तीन भागों में बांटा हुआ है। कौन कौन से? Pyknic, athletic, asthenic and dysplastic. तो यहाँ पे जो है एस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक तीनों हो जाएगा, बट अंतर्मुखी और इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट इसको कार्ल जुंग ने बांटा है, ये आपका नहीं है क्रेस्मर का। तो option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर द्वारा उच्च गति तक पहुंचने का समय उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों एकाएक उच्च गति को प्राप्त करना, जैसे कि आप दौड़ स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे कि on your mark set and go, जो ही बंदूक का आवाज़ होगा चलना शुरू कर देगा, वो आपका प्रतिक्रिया समय होगा। तुरंत किसी आवाज़ पर प्रतिक्रिया करना। और जो पहला दौड़ होगा, जो कम से कम शुरू जीरो से लेकर साठ सत्तर मीटर तक जो दौड़ होगा, स्पीड गति को हाई स्पीड से पकड़ा जाता है, तो वहाँ पे आपका एक्सीलरेशन एबिलिटी होता है। ठीक है, एक्सीलरेशन एबिलिटी होता है, यानी कि एक्सीलरेशन एबिलिटी क्या होता है कि वह क्षमता जो गति, जो चाल की उच्च गति को प्राप्त करने में सहायक होती है। स्थिर अवस्था से आप स्थिर है, एकाएक अधिकतम गति प्राप्त करने कर रहे हैं तो वो आपका एक्सीलरेशन एबिलिटी कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पेशी संकुचन में ऊर्जा स्रोत है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो हमारा ऊर्जा बनता है, जैसे कि जो ग्लूकोज से और एटीपी में निर्माण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, और ये हमारे पेशियों में इकट्ठा होता है जहाँ जहाँ जरूरत होती है, और तुरंत ऊर्जा का स्रोत होता है पेशी संकुचन में, वो होता है एटीपी। जब एटीपी खत्म होती है तो हमको थकान हो जाता है और कुछ समय के लिए हम रुक जाते हैं, पुनः एटीपी बनता है, पुनः कार्य करने लगते हैं। तो पेशी संकुचन में ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है तो एटीपी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार विकास परिवर्तनों की वह श्रृंखला है जिसे जीव भ्रूणावस्था से परिपक्वता अवस्था तक पहुंचता है? तो यहाँ पे आपका वेबस्टर शब्दकोश के अनुसार ये कहा गया है, चाइल्ड डेवलपमेंट से क्वेश्चन है, इसमें मिक्स करके दिया है, अलग-अलग नहीं दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थ्रोम्बोसाइट्स क्या है? तो आपको पता है थ्रोम्बोसाइट्स जो है वो प्लेटलेट्स को कहते हैं, जैसे कि R B C, W B C, जैसे ब्लड को दो भागों में बांटा गया है, plasma and blood cells. Plasma जो है पचपन परसेंट और पैंतालीस परसेंट ब्लड सेल्स होता है, और जो ब्लड सेल्स होता है R B C, W B C and platelets होता है। आर बी सी को एरिथ्रोसाइट एंड डब्ल्यू बी सी को ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट बोला जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा थ्रोम्बोसाइट्स क्या है, प्लेटलेट्स, जो रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक भार की जांच की जाती है। दोस्तों आंतरिक भार जो है हमारे जो आंतरिक ऑर्गन्स पर प्रभाव डालता है भार का, उसे हम आंतरिक भाग कहते हैं, जिसमें हमारा पल्स रेट, हृदय गति कितना चल रहा है, श्वास गति कितना चल रहा है, कितनी तीव्रता से हमने अभ्यास किया, ये मैटर करता है। तो यहाँ पे पल्स रेट एवं भार तीव्रता द्वारा आंतरिक भार की जांच की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की शारीरिक शिक्षा का पितामह किसे कहा जाता है? तो आप सबको पता है हैरी क्रोबक ने 1920 में Y M C A college of physical education की यहाँ पे आकर के अमेरिका से आगे स्थापना किया था और इन्हें ही भारत में शारीरिक शिक्षा का पितामह कहा जाता है। हैरी क्रोबक को याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एंड क्वेश्चन नंबर इकसठ है, रुधिर का थक्का बनाने में सहायक होता है। तो यहाँ पे थ्रोम्बोसाइट राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स का ही वैज्ञानिक नाम है थ्रोम्बोसाइट, ठीक है। रक्त ब्लड सेल्स में पूछेगा तो थ्रोम्बोसाइट रक्त का थक्का बनाने में, और ब्लड प्रोटीन में पूछेगा तो आपका प्रोथोम प्रोथ्रोम्बिन एंड फाइब्रिनोजन होगा, एंड आपका तत्वों में पूछेगा तो कैल्शियम होगा, विटामिन में पूछेगा तो आपका हो जाएगा विटामिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेट कमांड में धावक होता है। दोस्तों जो आपका स्प्रिंट दौड़े होते हैं उसमें तीन कमांड दिए जाते हैं, are on your mark, set and go. तो यहाँ पे सेट कमांड पर जो आपका पोजीशन होता है अस्थायी संतुलन में होता है, यानी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में, ठीक है। और लॉन्ग डिस्टेंस के जो दौड़ होते हैं उसमें दो ही कमांड दिए जाते हैं, ऑन your marks और गो। और जो स्प्रिंट दौड़े होते हैं सौ, दो सौ, चार सौ मीटर रिले रेस में यहाँ पे तीन कमांड दिए जाते हैं, on your mark, set and go. Next है क्वेश्चन नंबर तिरसठ है कि अभिक्रमित अधिगम के शाखीय अभिगम का विकास किसके द्वारा किया गया? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नॉर्मन एंड क्राउजर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस वेबर स्ट्रेंथ टेस्ट में कुल कितने टेस्ट आइटम होते हैं? दोस्तों क्रॉस वेबर ने मिनिमम मस्कुलर फिटनेस टेस्ट को बनाया था, इसमें छः टेस्ट आइटम हैं, बट आयोग ने पांच यहाँ पे माना हुआ है। तो यहाँ पे उस, उस समय जो है आप इस पे अपना मत दे सकते हैं।
यहाँ पे छः आइटम होते हैं, बट आयोग ने पाँच दिया हुआ है, आप बुक में देख सकते हैं। यहाँ आपत्ति लगाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, निम्न में से लिगामेंट की चोट है। तो लिगामेंट निगामेंट की चोट मोच होता है यानी स्प्रेन, और टेंडन मांसपेशी की चोट होता है स्ट्रेन यानी कि खिंचाव। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो आपको जो भी संविधान थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा मौलिक अधिकार, तो उसमें आपको मिल जाएगा। इक्कीस ए में यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 2000 शिक्षा का अधिकार 2009 भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो इक्कीस ए से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि अधिक व्यायाम के दौरान थकान होने का मुख्य कारण क्या है? तो आप सबको पता है लैक्टिक एसिड जमा हो जाना, ठीक है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से सबसे धीमा स्ट्रोक कौन है? जैसे आप जानते हैं सबसे जो तैराकी की चार मुख्य शैलियाँ होती हैं, free style, butterfly, back stroke, breast stroke, जिसमें से फ्री स्टाइल सबसे तेज तकनीक होती है, सबसे धीमा तकनीक होती है आपका ब्रेस्ट स्ट्रोक, ठीक है। फ्री स्टाइल के बाद बटरफ्लाई, उसके बाद बैक स्ट्रोक, फिर सबसे धीमी होती है ब्रेस्ट स्ट्रोक, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा स्वास्थ्य सिद्धांत विकसित किया गया। तो अभिप्रेरणा स्वास्थ्य सिद्धांत जो है वह विकसित किया गया किसके द्वारा? हर्ज़बर्ग के द्वारा। नेक्स्ट है दोस्तों, शब्दों, अंकों और सूत्रों को समझने के लिए कौन सी बुद्धि आवश्यक है? तो दोस्तों जो भी अमूर्त बुद्धि वाले होते हैं वो ज़्यादा बुद्धिमान और एकाग्रचित होते हैं और यह गणितज्ञ होते हैं और वैज्ञानिक होते हैं ज़्यादातर, तो ये अमूर्त बुद्धि में अबस्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस वेबर परीक्षण प्रयोग किया जाता है। तो क्रॉस वेबर जो है उन्होंने न्यूनतम मांसपेशी क्षमता मापने हेतु यानी कि मिनिमम मैस्कुलर स्ट्रेंथ को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, जिसमें छह आइटम्स होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, किस मापन में आरंभिक बिंदु शून्य होता है? तो जो निरपेक्ष मापन होता है एब्सोल्यूट मेजरमेंट, उसमें जो है आरंभिक बिंदु शून्य होता है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि 110 मीटर की बाधा दौड़ में बाधाओं की संख्या कितनी होती है? दोस्तों 100, 110, 400 मीटर दौड़ बाधा दौड़ में सभी में जो है बाधाओं की कुल संख्या 10 होती है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है कि मिताली राज संबंधित है। आप सबको पता है जो बहुत ही फेमस है क्रिकेट के क्षेत्र में, मिताली राज जो है क्रिकेट से संबंधित है, इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट दोस्तों हिच किक टेक्निक है, तो आपको पता है मैंने आपको सभी टेक्निक के बारे में अच्छे से बताया हुआ है, जो आपका long jump, high jump and जो long jump, high jump and technique जो होती है लॉन्ग जंप में होती हैं और हाई जंप में होती हैं, और जो गोला फेंक होता है साठ फुट में। तो लॉन्ग जंप में दोस्तों चार शैलियाँ होती हैं, तीन मुख्य रूप से हैं, जैसे कि हैंग लटकना तकनीकी, हिचकिक टेक्निक जिसे साइकिलिंग विधि भी कहा जाता है, याद रखिएगा, और सेल टेक्निक। तो यहाँ पे हिचकिक टेक्निक किससे संबंधित है? तो लॉन्ग जंप यानी लंबी कूद से, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, मनोवैज्ञानिक फ्रायड मनुष्य के भीतर मनुष्य किसे मानता है? तो इसमें ईगो को मानता है, मनुष्य के भीतर मनुष्य। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का बी यहाँ पे दिया हुआ है, देखते हैं यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन है, ईगो आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, पकड़ शक्ति का मापन है। दोस्तों ग्रिप राइट एंड लेफ्ट हाथों की पकड़ यानी ग्रिप स्ट्रेंथ को मैनुओमीटर मापता है, याद रखिएगा। और जबकि केवल स्ट्रेंथ पूछेगा तो डायनेमोमीटर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निष्पत्ति बराबर योग्यता प्लस अभिप्रेरणा का समीकरण किसने दिया? तो इस समीकरण को दिया है वुडवर्थ ने, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है कि बाकर मेहदी के शाब्दिक सृजनात्मक चिंतन परीक्षण में कितने शाब्दिक उपपरीक्षण हैं? तो दोस्तों इसमें जो है चार शाब्दिक उपपरीक्षण हैं। ये आपका चाइल्ड डेवलपमेंट से है। यहाँ पे इस सौ क्वेश्चन में तीस क्वेश्चन सत्तर क्वेश्चन ही आपके हैं physical education के और तीस जो है चाइल्ड डेवलपमेंट के हैं, जो इसी में मिक्स करके दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, कोणीय चाल है। तो दोस्तों यह जो है कोणीय चाल जो है वह कोणीय दूरी की दर को कोणीय चाल कहते हैं। कोणीय दूरी की चल दर को कोणीय चाल कहते हैं। जैसे आप चल रहे हैं, हाथों को ऐसे और गेंद को पकड़ना, चलना, ये सब कोणीय चाल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती की स्थापना कब हुई थी? आप सबको पता है उन्नीस सौ चौदह में हुआ था। नेक्स्ट दोस्तों, शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा क्षेत्र का वह पड़ाव है जहाँ पे संपूर्ण क्षेत्र शब्द आ जाए और मांसपेशी शब्द आ जाए, वहाँ जेबी नेस का परिभाषा रहेगा, याद रखिएगा। और परिवर्तन शब्द आ जाए वहाँ पे आपका रोजालिंड कैसिडी का, और प्रक्रिया शब्द आ जाए तो आल्बर्ट यूफर का होगा। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था बीपीएससी टीआई थ्री में भी एक परिभाषा पूछ ही दिया है, तो जरूर परिभाषा एक न एक पूछता है, तो ये क्वेश्चन आपको गलती ना हो। तो शारीरिक शिक्षा संपूर्ण क्षेत्र का वह पड़ाव है जो बाहुबल से संबंधित क्रियाकलापों तथा से सरोकार रखता है। यह कथन है जे बी नैस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तिरासी है, इनमें से कौन सा व्यायाम एरोबिक व्यायाम नहीं है? एरोबिक मतलब जो ऑक्सीजन के साथ किया जाता है, जो एंडोरेंस वाले क्रिया होती हैं। अनएरोबिक जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बिना होती है, जो स्ट्रेंथ वाली या हाई इंटेंसिटी वाली क्रियाएं होती हैं। तो यहाँ पे क्रॉस कंट्री, साइकिलिंग एंड तैराकी, ये तीनों जो है एरोबिक ऑक्सीजन के साथ क्रिया है, बट शक्ति तो तोलन यानी कि भारोत्तोलन, पावर लिफ्टिंग जो है यह अनएरोबिक क्रिया है, एरोबिक नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, नई तरह की शिक्षा व्यवस्था जैसे मुक्त शिक्षा, पत्राचार शिक्षा आदि का औचित्य निम्न में से किस कारण से है? तो इन सभी का औचित्य जो है वह शैक्षणिक अवसरों की समानता बढ़ाने की दृष्टि से है। ये सभी क्यों लाया जा रहा है कि शैक्षिक अवसरों को सबके साथ समानता हो सके। नेक्स्ट है दोस्तों, इनमें से कौन सा जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों जल चिकित्सा में आपका गर्म जल की चिकित्सा और ठंडे जल की चिकित्सा होती है, जिसमें गर्म जल में आपका वर्लपूल बाथ आपका आ जाएगा, ठंडे जल में कंट्रास्ट बाथ, क्रायो चिकित्सा, कंट्रास्ट बाथ में आपका गर्म और ठंडा जल दोनों का प्रयोग होता है। क्रायो चिकित्सा में ठंडे ठंडी चिकित्सा होती है। तो वर्लपूल बाथ, क्रायो चिकित्सा, कंट्रास्ट बाथ, ये तीनों जल चिकित्सा हाइड्रोथेरेपी के अंतर्गत आते हैं, जबकि वैक्स बाथ जो है वो मोम चिकित्सा के अंतर्गत आता है, इसलिए यहाँ पे जल चिकित्सा का हिस्सा नहीं है। क्वेश्चन नंबर छियासी है कि शोल्डर गर्डल में हड्डियाँ होती है। दोस्तों यहाँ पे हंसुली यानी क्लेविकल हड्डी जाती है एंड हमारा स्केपुला कंधे की हड्डी होती है। यहाँ पे क्लेविकल एंड स्केपुला आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सतासी है, सीखना आदतों, ज्ञान, अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह किसने कहा है? दोस्तों इस बात को कहा है क्रो एम क्रो की, बहुत फेमस परिभाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंजरू समिति की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा, उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नवासी है कि बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत दिया है। तो दोस्तों बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत किसने दिया है? तो यहाँ पे थर्स्टन ने दिया है, याद रखिएगा। बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन ने दिया है, द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया है, बहुकारक सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया है, एक कारक सिद्धांत बिने ने दिया है, प्रतिदर्श नमूना सिद्धांत थॉमसन स्पीयरमैन ने दिया है, और पद अनुक्रम सिद्धांत वर्नन ने दिया है, त्रिस्तरीय मॉडल कैरोल ने दिया है, बहुबुद्धि सिद्धांत बहुकारक सिद्धांत थॉर्नडाइक ने और बहुबुद्धि सिद्धांत गार्डनर ने दिया है, और त्रितंत्र सिद्धांत स्टर्नबर्ग ने दिया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन नब्बे है कि हैंग टेक्निक संबंधित है। अभी जस्ट बताई हूँ, hang technique, hitching technique, sail technique, ये सभी हैं आपके लॉन्ग जंप यानी लंबी कूद के। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, ठीक है। और जो है जो ट्रिपल जंप के संबंधित में है, ट्रिपल जंप में आपका flag technique, step technique, मिश्रित टेक्निक आदि होते हैं। और जो हाई जंप है, हाई जंप के अंतर्गत scissors technique, western roll technique and straddle roll and Fosbury flop, and discus throw में orthodox and Peregrine and discus technique होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, कौन सा अंग मानव शरीर में अंतःस्रावी के साथ बहिःस्रावी का भी कार्य करता है? दोस्तों यहाँ पे मिक्स ग्लैंड के रूप में कार्य करता है अग्नाशय यानी पैंक्रियाज, जो हार्मोन और एंजाइम दोनों का स्राव करता है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, इनमें से कौन सी टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम नहीं है? तो चार टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम होती है जो हर साल होती है, इसमें से आपका US Open, Wimbledon Open, French Open and आपका एक और होता है, तो यहाँ पे स्वीडिश ओपन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेवर्स के अनुसार अभिवृत्ति का अर्थ है। तो ट्रेवर्स के अनुसार अभिवृत्ति का अर्थ है इस तरह की प्रतिक्रिया देने के लिए तत्परता। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, क्रियात्मक शोध का सीमांकन होता है। तो क्रियात्मक शोध का सीमांकन जो है वह होता है सामान्यीकरण न किया जाना। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, बैडमिंटन में प्रयुक्त होने वाली जो शटल कॉक होती है पंखों की संख्या कितनी होती है? तो चौदह से सोलह होती है, तो अधिकतर सोलह यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है। दोस्तों ये एथलेटिक्स से संबंधित है, वेरी इजी क्वेश्चन।
एंड क्वेश्चन नंबर संतानवे है कि डेविस के अनुसार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का सही क्रम क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, नियोजन करना, व्यवस्था करना, अग्रसरण करना, नियंत्रण करना। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, क्रिकेट को ओलंपिक खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया दोस्तों? तो 1900 में पेरिस फ्रांस में पहली और अंतिम बार शामिल किया गया, याद रखिएगा। उसके बाद इसको, इसको हटा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, प्रशिक्षण के स्थानांतरण, नकारात्मक स्थानांतरण में क्या होता है? तो जब पहले का ज्ञान नए कार्य करने में यूज किया जाता है तो उसे हम प्रशिक्षण का स्थानांतरण कहते हैं, जो तीन प्रकार का होता है, सकारात्मक, नकारात्मक और शून्य स्थानांतरण। जब पहले का ज्ञान नए कार्य करने में सहायता प्रदान करे तो उसे हम सकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। जब पहले का ज्ञान नए कार्य करने में बाधा उत्पन्न करे, हस्तक्षेप करे तो उसे हम नकारात्मक स्थानांतरण कहते हैं। जब पहले का कोई ज्ञान नया कार्य करने में न बाधा उत्पन्न करे न सहायता करे तो उसे हम कहते हैं शून्य स्थानांतरण। यहाँ पे यह नकारात्मक स्थानांतरण किसको जाना जाएगा? जो आदत हस्तक्षेप के रूप में, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सौ है, तनाव के समय मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? दोस्तों आप सबको पता है, मैंने अच्छे से पढ़ा हुआ है, ग्रंथियों में एड्रेनल हार्मोन जो होता है एड्रेनल ग्रंथि से स्रावित होता है, जिसे लड़ो या उड़ो हार्मोन विपरीत परिस्थितियों में यह एक्टिव होता है। तो दोस्तों आजीवन रक्षक हार्मोन भी बोला जाता है एड्रेनलिन को। तो ये था आज के सेशन में 2021 में UKLT ग्रेड से संबंधित सौ क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों अब मैं डेली बेसिस पर आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर कराऊंगी जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता। अठारह अगस्त को आपका एग्जाम है और जितने भी Physical Education के प्रिपरेशन कर रहे हैं सभी के लिए सभी वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सभी का जो सिलेबस है सेम होता है, तो कोई भी जो, आ, जो इंडिया में किसी भी स्टेट में तैयारी कर रहा हो, सभी जहाँ भी मैं, यदि आपको UKLT ग्रेड का तैयारी कर रही हूँ तो ऐसा मतलब नहीं है कि आप UP TGT का तैयारी कर रहे हैं तो नहीं देख सकते, या एमपी का या बिहार का तैयारी कर रहे हैं तो नहीं देख सकते। सभी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।